आदिन्न दाना बिर्मनी सिखाप दंस्मादियामी धम बड़ा या धर्म बड़ा धरसल जब से भारत में लोगों को ये पता चला है कि भंग्नवान बुद्ध ने धम दिया है तब से अमबेटकर अनुयाई या जो धम को दुबारा से सीख रहे है जब कहीं कोई बात होती है तो वो कहते हैं धम अलग है धर्म अलग है दरसल धम जो प्राकर्टिक नियम है उनके लिए जाना जाता है जो भग्नवान बुद्ध ने बताए और आज के समय में जो धर्म है वो मैन मेड या जो मनुस्य ने खुद नियम बनाए है उनके लिए जाना जाता है धम रिलिजिन नहीं है जबकि धर्म रिलिजिन है ऐसा बताया जाता है अमोमन इसलिए जगड़ा रहता है कि धम बड़ा या धर्म बड़ा मगर अगर आप पाली पड़ेंगे और पाली जानेंगे जैसा डॉक्टर अमबेटकर ने सोलवे वोल्यूम में दिया हुआ है क्योंकि सोलवा वोल्यूम पूरा का पूरा पाली की दिक्ष्णरी है वहाँ वो साफ साफ बताते हैं ना धम बड़ा है ना धर्म बड़ा है दरसल धम से ही धर्म बना हुआ है क्योंकि धम में आधा में पूरा में आता है और पाली से जब संसकायत करके एक नई भासा बनान की modified भासा बनाने की कोशिस की गई तो उसमें जो आधे सब्द वाले जो अखर थे उनमें आधा रे लगा दिया जबकि पाली में आधा रे होता ही नहीं है यानि धम में आधा में हटाकर रे लगा दिया आधा और धरम कर दिया तो अब आप समझ सकते हैं कि दरसल धम को ही कहा गया है जैसे कम को कर्म वर्ण को वर्ण चक को चक्र तक को तर्क सप को सर्प इद को इद्र पुब को पूर्ब और मच्चु को मिट्थू ये बावा साब अम्बेटकर का जो सोलवा वोल्यूम है उसमें सारा बहुत अंतर उन्होंने इसपश्ट-इसपश्ट करके बता हुआ है आप अगर अम्बेटकर अनुयाई है या पाली के जानकाई लेना चायते हैं या भासा कैसे काम करती है तो आप सोलवा वोल्यूम या तो पीडिएप से लोड करने डाउनलोड करने नेट से करने या इसको पर्चेस करने खहिदने तो आपको जानके बड़ा नहीं होता था क्योंकि नैचूरल जो नियम होते हैं प्राकरतिक नैसर्गिक कुदरती जो नियम होते हैं लो होते हैं या विने होते हैं उनको धम कहा गया है पाली में धम का मतलब है धारण एहंग और धारण एहंग को बाद में धम बोला गया यानि मैं जो धारण करता हू मैं का मतलब है कोई भी वस्तू, कोई भी चीज जो वो धारण करती है वो धम हो जाता है धम क्या है तीम 22 पर इसका एक बहुत जादा detailed वीडियो बनाया हुआ है विस्तृत वीडियो बनाया हुआ है आप धम क्या है तीम 22 करके type करेंगे तो आपको वो वीडियो टीम 22 पे मिल जाएगा जो आपको इस पस्ट रूप से बताएगा इसलिए जैसे कम और कर्म बरावर होते हैं वन और वन बरावर होते हैं चक और चक्र बरावर होते हैं तक और तर्क बरावर होता है सप और सर्प बरावर होते है इद्ध और इंद्र बरावर होता है पुग और पूर बरावर होता है मच्चु ही मिर्टु है वैसे ही धम ही धरम होता है धन्यवाद तम बंसे नंद्र